फ्रेंड्स, हम सबको ये तो सिखाया जाता है कि how to make a living, education ही इस तरह से दी जाती है कि पढ़ाई करो, अच्छे अफसर बनो, अच्छी जॉब पर जाओ, अच्छे बिजनेसमैन बनो और कमाई शुरू कर दो। लेकिन ये कहीं भी नहीं सिखाया जाता how to live. How to make a living तो सिखाया जाता है, लेकिन how to live ये नहीं सिखाया जाता है। तो ये वीडियो जो है हम सबके लिए बहुत ही वैल्यूएबल वीडियो है, हमारे सारे समाज के लिए ये वीडियो जो है वैल्यूएबल है। तो आप प्लीज इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें और साथ में ये वीडियो जो है अपने फ्रेंड्स और relatives को जरूर शेयर कर देंगे तो अच्छी बात होगी। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं कि हमें एजुकेशन इस तरीके से दी जाती है कि how to make a living, अपना जीवन यापन कैसे करना है, कैसे पैसा कमाना है। जीवन जीने के लिए पैसा भी जरूरी है, है भी बहुत जरूरी, this is very urgent. लेकिन एक साथ में और चीज नहीं सिखाई जाती, how to live, कैसे कैसे अपने जीवन को आपने हमने व्यतीत करना है। यानी हमें ये तो बताया जाता है बिजनेसमैन बनना है, डॉक्टर डॉक्टर बनना है, इंजीनियर बनना है, मोटी मोटी फीसें देनी है, हार्ड वर्क करना है बहुत सारा, और किसी भी तरीके से इस गोल को अचीव करना है, डॉक्टर बन जाना है, बहुत सारी मेहनत कर लेनी है। लेकिन एक चीज जो नहीं सिखाई जाती कि रास्ते में उस चीज को पाते पाते हमें कुछ ethics सिखाने की जरूरत है, कुछ values की जरूरत है। आज समाज में जो है उन values की जो है बहुत सारी कमी आ गई है। हम डॉक्टर्स को ही ले लेते हैं, सभी डॉक्टर की बात नहीं कर रही, क्योंकि हर एक के अंदर कोई ना कोई value होती है। किसी के अंदर कोई value होती है, किसी के अंदर कोई value होती है। मोस्ट ऑफ द डॉक्टर क्या होता है, कोई इमरजेंसी केस आता है या किसी को हार्ट अटैक ही आ गया मान लो, तो उस दिन संडे है तो डॉक्टर नहीं आता कि संडे की छुट्टी है, डॉक्टर ने नहीं आना। लेकिन ethics क्या सिखाती है कि आपको एक कला आती है, आपको ठीक करना आता है पेशेंट को, तो आप उस टाइम जरूर उसकी हेल्प करें। ये ethics हमें नहीं सिखाई जाती। बहुत सारे moral values जो है लूज कर देते हैं, डॉक्टर भी लूज कर देते हैं, हर पेशे में कोई ना कोई लूज कर देता है। किडनी कांड को देख लो, पे, कोई अन, अनजान लोगों की किडनियां निकाल लेते हैं, उनको पता ही नहीं होता, और ये देखो कहाँ तक जा रहा है। और कोई बीमार होकर अगर बड़ी मुश्किल से चला भी जाता है ना, डॉक्टर ऐसा डराता है उसको, बोलता है आज के आज स्टंट पड़ेगा आपको, तभी आप ठीक हो सकते हैं। किसी को पढ़ना भी बड़ा जरूरी है, लेकिन एक ये एक ना बन गया है, क्या कहते हैं उसको, एक सिलसिला सा बन गया है कि जो जाता है उसको सीधा ही डॉक्टर बोलता है स्टंट पड़ेगा तभी ठीक हो सकता है। पेशेंट बेचारा अपने पैसे भी लौटाता है और साथ में अपना हेल्थ को भी ताक पर रखता है, क्योंकि उसको डॉक्टर पर पूरा विश्वास है कि डॉक्टर जो कह रहा है वो सही कह रहा है। लेकिन हाँ, इसी तरह से ले लीजिए समाज में भी और चलते हैं, सब्जी वाले की दुकान पर चले जाओ या फ्रूट वाले की रेडी पर पहुंच जाओ तो वो चार पांच सेब तो अच्छे डालेगा, लेकिन एक बीच में ऐसा सेब डाल देगा जो उसका नहीं चलता होगा ना, तो वो उसको बीच में ही डाल देगा। आप घर जाकर देखेंगे तो फिर कहेंगे कि आप दोबारा इसकी रेडी पर नहीं जाना है। क्यों? उसको पैसा कमाना है। सिमिलरली डॉक्टर को पैसा कमाना है। एक टीचर की एग्जांपल लेते हैं। टीचर क्या करते हैं, एग्जाम होते हैं, कहीं से उसको अब बड़ी भारी रिश्वत मिलती है तो किसी को नकल भी करवा देते हैं, तब भी अपनी values ताक पर रख लेते हैं। ये समाज में एक, एक चलन बन चुका है कि किस तरह से अपनी values जो है लूज करते जा रहे हैं हम सब। तो हमें ये देखना है, अपनी values को चेक करना है कि हम में कौन सी value है। अगर हम अपनी values को पहचान लेते हैं तो उस समय हमें किसी भी चीज में डिसीजन लेना जो है बहुत ही इजी रहेगा। किसी की value ऑनेस्टी है, वो रिश्वत नहीं लेना चाहता, तो उसको ऑफर आती है तो एकदम से डिसीजन लेगा कि नहीं मैं ये काम नहीं करूंगा। लेकिन कोई बेचारा डामाडोल हो जाता है, उसके अंदर ये value नहीं है, उसके अंदर ये है कि मेरे पास भी लोगों के अनुसार मेरा भी स्टैंडर्ड ऊंचा हो जाए, तो वो दूसरे तरीके से अगर उसको ऑफर आती है तो वो ले आराम से ले लेता है ताकि उसका स्टैंडर्ड जो है ऊंचा हो जाए। तो पैसा भी आ गया, सब कुछ आ गया, पोजीशन मिल गई, सब कुछ मिल गया, तो अंदर से हम कंटेंटेड नहीं है, अंदर से संतुष्ट नहीं है, हमें और क्रेविंग है, और आ जाए हमें, और पैसा मिल जाए, मतलब क्रेविंग है क्योंकि हम अंदर से संतुष्ट नहीं है। अंदर से हमारी सोल जो है वीक हो चुकी है, हैप्पीनेस लूज करते जा रहे हैं। क्यों ये सब हो रहा है? क्योंकि values को लूज कर रहे हैं, values के साथ आगे नहीं बढ़ रहे। पैसा कमाना बहुत जरूरी है, ये नहीं है जरूरी नहीं है, पोजीशन पाना भी बहुत जरूरी है, लेकिन उसके साथ साथ जो है अपनी ethics, अपनी values के लिए भी बहुत ही जरूरी है। तो अपनी values को चेक करें कि हम हम सब में कोई ना कोई तो जरूर अच्छी value होगी। ये नहीं है कि किसी के, हम सब के अंदर कोई ना कोई जरूर अच्छी value होती है, बस उसको पहचानने की जरूरत है। तो इतना कंपटीशन बढ़ चुका है, तो कंपटीशन का जमाना आ चुका है, वो हर कोई रेस में आगे बढ़ना चाहता है। जब आगे बढ़ना चाहता है तो किसी ना किसी को पीछे धकेलेगा ही। कंपटीशन आने से कोऑपरेशन जो है खत्म होती जा रही है, कोऑपरेशन की भावना जो है वो लूज होती जा रही है। तो ये values कहाँ से सीखनी है?
जब स्टार्टिंग से ही, जब बचपन होता है, तब से ये वैल्यू स्टार्ट करनी है। स्कूल में एजुकेशन मिलनी चाहिए बच्चों को moral values की, नॉट थ्योरेटिकल, प्रैक्टिकल value देनी चाहिए। ये कोई ना कोई अच्छे तरीके से बच्चों को अपनी फैमिली में value दे सकते हैं। पेरेंट्स जो है बच्चे के लिए रोल मॉडल होते हैं। पेरेंट्स जो बचपन में सिखा देते हैं, बच्चा ताउम्र उसको याद रखता है और फिर वैसी ही values को अपना फॉलो करता है। तो values का हमारे जीवन में जो है बहुत ही महत्व है। तो कहते थे ना कि पुराने जमाने में क्या होता था, गुरुकुल होते थे। गुरुकुल में क्या होते थे, वो जो स्टडी के लिए जाते थे, पढ़ने के लिए जाते थे, उनको सिखाया जाता था कि आपने आगे ये वाला काम करना है। राजा ने अगर राजा के लिए भी वही स्कूल होते थे तो वो उसको सिखाया जाता था कि किस तरीके से राज्य करना है, किस तरीके से अगर दुश्मन अटैक कर दे तो कैसे करना है। और इसके साथ साथ moral values दी जाती थी। moral values से जो था उस समय समाज में शांति थी और लोग बड़े कंटेंटेड रहते थे। लेकिन आज सारे समाज में जो है moral values जो है, बहुत सारे लोग जो हैं, सारे तो नहीं लेकिन मोस्ट ऑफ द पीपल जो है moral values को ताक पर रख लेते हैं और उसको एक तरफ रख देते हैं और वो जो अपना लस्ट होती है, क्रेविंग होती है, उसको पूरा कर लेते हैं। तो उससे जो है हम डिससेटिस्फाइड रहते हैं, डिप्रेशन आता है, स्ट्रेस आती, नींद नहीं आती, परेशान रहता है मन, चिंता में रहता है मन, खुशी नहीं महसूस करता। क्यों? क्योंकि moral values को हमने क्रॉस कर दिया, moral values को फॉलो नहीं किया। तो उस जमाने की भी बात करते हैं सतयुग की, जब सीता माता ने लक्ष्मण रेखा को क्रॉस कर दिया था। सीता माता ने कौन सी लक्ष्मण रेखा क्रॉस की थी? जो हम moral values है ना आज की, जो लस्ट है, क्रेविंग है पैसे की या किसी और चीज की आगे बढ़ने की या किसी चीज की, जो कहते हैं उस उनको हिरण दिखा था, गोल्डन हिरण दिखा था, तो आज हमको जो गोल्डन चीजें देखते हैं उसके लिए हम अपनी लाइन जो है क्रॉस कर देते हैं, लक्ष्मण रेखा रेखा क्रॉस कर देते हैं। जब ये रेखा क्रॉस आ जाती है तो फिर रावण रूपी जो है चीजें हैं हमारे अंदर आनी शुरू हो जाती हैं। रावण जो है सिंबल है, अहंकार का सिंबल है, डिससेटिस्फैक्शन का सिंबल है, तो वो सब हम में आना शुरू हो जाता है। तो इसलिए फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपको जो कुछ भी अच्छा लगा हो उसके लिए आप प्लीज जरूर कमेंट करना, मुझे आपके कमेंट का बहुत इंतजार रहेगा। और शुक्रिया फ्रेंड्स।